Punjab University Chandigarh B Ed Sem one के एग्ज़ाम प्रीवियस ईयर के पेपर हैं 2022 के हैं। इसके बेस पर आप इस साल जो 2023 में दिसंबर जनवरी में जो पेपर हो रहे हैं उसके गेस लगा सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, कुछ अंदाज़ा लगा सकते हो, है ना। ऑड क्वेश्चन, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, कोई क्वेश्चन डिस्कस करने वाला है, फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन, बार बार कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सक जाता है, ऐसे अंदाजे लगाए जा सकते हैं। फर्स्ट पेपर है philosophical basis of education, forty marks का है, थ्री घंटे का है ये, आवर्स का। <clears throat> फाइव क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। पहले चार यूनिट में से एक क्वेश्चन आपको करना है और फिफ्थ यूनिट कंपलसरी होगा। फर्स्ट यूनिट ये है, जैसे दो दिए गए हैं, एक करना है। Define education and explain the concept of education from Indian perspective, already video इसका डाला हुआ है डिटेल में। Differentiate between formal and informal education, specify the role and function of education at national life. ये क्वेश्चन भी इसकी वीडियो है, इसके नीचे भी लिंक दिया गया होगा, आप देख सकते हो। फॉर्मल एजुकेशन पर एक डिफरेंट वीडियो में बात की गई है। नेक्स्ट यूनिट है elucidate the meaning of educational philosophy and also relation between education and philosophy. तो ये इकट्ठा क्वेश्चन कर दिया गया है। Critically examine the educational view of Mahatma Gandhi and also analyse the influence on education. ये ईजी होगा करना, ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लग सकता है आपको, अगर आपको यही लगता है यही कीजिए, लेकिन इसको प्रेफर कीजिए थिंकर जो है। Explain concept of knowledge and also specify the role of teacher in construction of knowledge. वो कैसे होगा, वो टीचर जो है एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा, लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा, एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट बच्चा करेगा। अच्छा, जेड पी डी है जैसे है ना वाइगोत्स्की की, वो हेल्प करेगा, सोचने में हेल्प करेगा, सीधी आंसर नहीं देगा, ऐसी बातें आएंगी। Enumerate various facets of knowledge and also differentiate between concrete and abstract knowledge. हाँ, तो नॉलेज इन इटसेल्फ एब्स्ट्रैक्ट ही होती है, क्योंकि जो ब्रेन में है आपके ना वो एब्स्ट्रैक्ट ही होगा, ब्रेन में नहीं माइंड में, ब्रेन तो देखा जा सकता है, माइंड में है ना। आ, लेकिन जो कंक्रीट जो जि, जिसके बारे में नॉलेज है वो चीज़ कंक्रीट हो सकती है। फॉर एग्जांपल स्टोन है, है ना, टाइप्स ऑफ स्टोन है, तो वो कंक्रीट है। तो यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज के अगर मैं कहूँ डेमोक्रेसी है तो जस्टिस है, ये देखे नहीं जा सकते आप, है ना, आप घटना देख सकते हो लेकिन ये कंसेप्ट नहीं देख सकते। That is why एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज ऐसी हो सकती है। नेक्स्ट है, इसको टेढ़ा कर लेते हैं, ऐसे हो जाएगा, हो गया, uh, हो गया <clears throat> सॉल्व। अच्छा, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं यूनिट। नेक्स्ट है discuss the importance of value oriented education and specify the role of teacher in imparting value oriented education. तो ये most common frequently asked question है, कॉमन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। And list different sources of value and also highlight the cause of erosion of value in present state. बहुत ईजी है, रिपीटेड है, ये भी रिपीट होता है। फिफ्थ क्वेश्चन कंपलसरी है, <clears throat> नोट लिखने हैं। ये सबसे इजी मेथड होता है किसी को पेपर सेटर इजी नोट, ऐसे अच्छा क्वेश्चन नहीं बनता वैसे। Role of education in development of individual, John Dewey's contribution in education, source of knowledge, concept of value, है ना। ये देखने में छोटा है लेकिन ये बड़े-बड़े बनते हैं, इसको मैनेज करना होगा, अपने इक्वल साइज रखना है। ये बातें पिछली उसमें बता चुका हूँ। हिंदी में जो देखना चाहते हैं ये पेपर को ऐसे देख सकते हैं, अ, ये देख सकते हैं, इसको भी ऐसे कर देता हूँ आपको पता चल जाए। अ, ये रहा, है ना, यूनिट है, इसको थोड़ा सा छोटा कर दूँ ऐसे, अ, ये रहा, ठीक है। फिफ्थ यूनिट हो गया। ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਖਾਸੀਅਤ ਹੈ ਕਿ ਤਿੰਨਾਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਪੇਪਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਪਾਏ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਵੀ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ ਪੇਪਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ growth and development of learner, important, C D P TET ਵਿੱਚ ਵੀ। Attempt one question from each, पहले तो चौथे तक, फर्स्ट से फोर्थ तक आपने चार एक एक क्वेश्चन करना है। फिफ्थ कंपलसरी है जो पीछे करके आए हैं। यूनिट वन है what are the characteristics of human development, discuss with the help of relevant example, है ना। पहला क्वेश्चन ही है, एग्जाम्पल साथ साथ में लिखनी ही है। ह्यूमन डेवलपमेंट uh, क्या है, जब भी ह्यूमन डेवलपमेंट की बात आती है आप रेफरेंस पियाजे का दे ही सकते हो कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट की चार स्टेजेस की उन्होंने बात की हुई है, है ना, कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट थिंकिंग डेवलप हो रही है, मॉरल डेवलपमेंट की कोहलबर्ग की बात कर सकते हो, साइको सोशल के डेवलपमेंट की है एरिक्सन की बात है, उनके रेफरेंस से एग्जाम्पल दे सकते हो आप, है ना। एग्जाम्पल कैसी देनी है, इजी एग्जाम्पल है कि बच्चे ने पहले लॉजिकल थिंकिंग नहीं थी, अब लॉजिकल सोचना शुरू कर दिया, अब लॉजिकल है, अब क्रिटिकल थिंकिंग भी शुरू हो गई। क्रिटिकल है कि साइंटिफिक प्रॉब्लम सॉल्विंग शुरू हो गई, जैसे देखिए मेरा हाथ ऊपर जा रहा है, ऐसे ऐसे थिंकिंग डेवलपमेंट हो रही है। सोशल स्किल है, पहले किसी को <coughs> बच्चा किसी को रो रहा है <coughs> तो चुप नहीं करा रहा, छोटा बच्चा फिर और धीरे चुप करा रहा है, सोशल स्किल डेवलप होगी। उसके बाद देखिए कि आप रिस्पेक्ट करना शुरू कर दिया है और अब आपको दूसरे की फीलिंग समझ आ रही है, अब दूसरे की फीलिंग को समझ के उसको ठीक करने के लिए एनर्जी, ये सोशल डेवलपमेंट है, है ना। तो ऐसे ही मॉरल डेवलपमेंट की बात है कि आप राइट और रॉन्ग में से राइट को चूज़ करते हो, लेकिन क्यों करते हो? इसलिए करते हो क्योंकि उसने मेरा फ़ायदा किया था, या इसलिए करते हो कि नहीं यार वो भी एक इंसान है। देखा, चूज़ वही किया लेकिन फ़र्क पड़ गया। तो बड़ा कारण के का, बड़ा कारण जो कॉम्प्रिहेंसिव ह्यूमैनिटी जब आपके एक्शन का कारण होता है वो मॉरल डेवलपमेंट की पीक होता है। Discuss the factors affecting growth and development, heredity, environment, ये वाले सारे पॉइंट इसके आएँगे, है ना। खाने पीने की बातें करते, खेल है, एक्सपीरियंस है, एजुकेशन है, तो ये कल्चर है, सोसाइटी है, रिलीजन है, ये सारी बातें ऐसी होंगी, है ना। अच्छा, नेक्स्ट है elucidate the applicability of Kohlberg theory of moral development in context of education. उसके इम्प्लीकेशन है, सीधी थ्योरी नहीं बतानी यहाँ पर, सिर्फ वो बताना है कि इम्प्लीकेशन क्या है उसके। Explain the role of heredity in human development, ये सिंपल है, ये भी question. Electronic media has profound effect on development aspect of adolescent, हाँ बिल्कुल डिस्कस, वेरी क्रिटिकल, क्योंकि आज जो इतनी जो इमॉरल थिंकिंग की डेवलपमेंट हो रही है, कॉग्निटिव गेन भी हो रहे हैं, यूट्यूब पर क्लासेस लगाई जा रही हैं, ऑनलाइन हम पढ़ रहे हैं, ये पॉजिटिव डेवलपमेंट भी है। साथ साथ में मतलब लड़कियों का मिस यूज़ लड़के बड़ी इजीली कर रहे हैं, तो ये मीडिया उसमें शामिल है। आप साइकोलॉजिकली लड़के लड़कियों से की वो, वो पूरी लाइफ से खेल लेते हैं, आराम से खेल लेते हैं, तो ऐसा कैसे हो जाता है? इसके लिए मैं डिफरेंस से डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा, रियल केस डिस्कस करूंगा जो हो रहा है, बच कैसे सकते हो, बचा कैसे सकते हो, फैमिली मेम्बर पेरेंट्स कैसे। तो ये मैं बड़ा कुछ बोल गया, लेकिन सच में हाँ यहाँ पर सिर्फ डेवलपमेंट की बात है। मैं मैं नेगेटिव बातों को इंडिकेट भी करूँगा कि क्योंकि उनसे बचना है डेवलपमेंट, क्योंकि अभी मेरे पास एक केस अभी आया है जिसमें यहाँ डिस्कस करना बनता नहीं है, मतलब बिल्कुल एक जिसमें अर्ली अडोलसेंट जो हैं, देखिए अडोलसेंट है, अर्ली अडोलसेंट एक बच्ची है जिसके साथ एक लड़का कैसे खिलवाड़ करता है, कैसे उसकी थिंकिंग से, इमोशन से खेलता है, और वो अच्छी भली जो स्टडी में बहुत ऊपर है, तो स्टडी में, हेल्थ में सब डाउन आ जाती है। तो ऐसे केसेस डिस्कस करने पड़ेंगे। तो ये सिर्फ इसका पेपर में उत्तर मत लिख देना, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको वो जो है डेवलपमेंट पॉजिटिव बातें ही करनी पड़ेगी, तो वो आप कर लोगे।
Explicate the role of gender and socio economic status on development of individuals self concept. ठीक है। नेक्स्ट है discuss the role of teacher in promoting class room as cohesive group. Explain the cohesive group को जोड़ के रखना है ना। तो छोटे छोटे ग्रुप कैसे बनाने हैं, एक दूसरे की, देखिए एक जब जो टीचर अलाउ करता है कि ना जिसने जिसके साथ बैठना है चार चार का ग्रुप बना लो, जिसने जिसके साथ बैठना है बैठ जाओ, चार चार सेलेक्ट कर लो। तो बच्चे जल्दी से सेलेक्ट करते हैं वो इंटरेस्ट के, जिनके साथ उनका इमोशंस मैच करते हैं। तो ऐसे कोहेसिवनेस की प्रैक्टिस हो सकती है। Explain the developmental model of discipline in detail. बहुत मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज के बेस पर, कोलबर्ग की थ्योरी पर भी ये बेस्ड है। अच्छा, शॉर्ट नोट है, बाकी थ्योरी भी कंस्ट्रक्शन की इसमें शामिल है। Factor affecting development, concept of human diversity, role of family in effective development of children, discipline and character. Hindi में नेक्स्ट पेज ये रहा, पंजाबी विच एरिया, पंजाबी विच, पंजाबी विच ये हो गया। नेक्स्ट है techniques of teaching all mediums है, फोर्टी मार्क्स का, थ्री आवर्स का है। वैसे ही है पिछला, जैसे पांच क्वेश्चन है, एक से चार बड़े क्वेश्चन होंगे और फिफ्थ जो है छोटे चार क्वेश्चन होंगे, वो करने हैं। Discuss the concept, nature and characteristics of teaching, आना चाहिए, ज़रूरी है। Discuss the concept of reflective teaching and what are the strategies for making teachers reflective practitioner. Reflective mean ये घबराना नहीं है कि आप जिसके बारे में ज़्यादा सोचते हो, <clears throat> ये मैं रियल केसेस जो डालूंगा वो रिफ्लेक्शन ही आपकी करवानी है कि आपके रिश्ते ये ठीक कर रहे हैं, कि आप बेटर की तरफ जा रहे हो, आ, क्या रिश्ता बेटर हो सकता है उसके लिए आप सोच रहे हो, आ, क्या जो भी रिश्ता आपका कर रहा है क्या वो मेरे और उसके दोनों के भले में है, क्या कहीं चीटिंग होने की संभावना है, धोखा होने की संभावना है। तो ये सर रिफ्लेक्शन है। ऐसे ही अपनी टीचिंग को देखो, क्या क्या मेरी टीचिंग बेटर हो रही है, क्या मेरी टीचिंग से मेरे और मेरे स्टूडेंट को फ़ायदा हो रहा है। मैं अपनी रिकॉर्डिंग करके, अभी ये कैमरा लगा है, रिकॉर्डिंग करके मैं देखता हूँ कैसे प्रोनाउंसिएशन है, कैसे बोर्ड पर लिख रहा हूँ, कौन से स्ट्रेटजी बेटर यूज़ की है, बच्चे सेटिस्फाई हैं, खुश हैं। तो ये ये रिफ्लेक्टिव टीचिंग है। कुछ नहीं है, सेंट्रल आइडिया इसका है मैक्सिमम फीडबैक कैसे आप लेते हो अपनी टीचिंग की। Explain the concept and procedure of micro teaching, how can computer assisted instruction help to improve teaching.
नेक्स्ट है explain the concept of characteristics और assumption of models of teaching, ये ठीक है, तो एक मॉडल को सिलेक्ट करके करना आपके लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है। Discuss the focus and syntax of inquiry training model, हाँ ये डिफ़िकल्ट लगेगा आपको, लेकिन है नहीं अगर आप समझ जाओ। How can teleconferencing and internet help in improving communication, discuss recent trends in teaching, notes हैं professional ethics of teacher, concept of simulated teaching, elements of models of teaching, types of communication. Hindi में दूसरा part, next part, next part, और पंजाबी विच, ये पंजाबी विच, पंजाबी विच ये हो गया। नेक्स्ट साडे कोल आ गया education in contemporary India, forty marks का तीन घंटे का है, फाइव क्वेश्चन सेम, एक तो चार और पंजवा कंपलसरी है। पहले फर्स्ट यूनिट में से है। Explain the inequality and marginalisation in Indian society and their educational implication. ऐसे ही क्वेश्चन <clears throat> गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी में आया हुआ है कंटेम्प्रेरी एजुकेशन में। एक्सप्लेन the, <clears throat> इनको सेम ही समझ के चलना है आपने। इनइक्वालिटी नॉर्मली हमारे सोसाइटी में, घर में, है ना, मोहल्ले में, स्कूल में हो सकती है, सोशल किसी भी यूनिट में हो सकती है, शायद उसको आप एक्सेप्ट करते हो, है ना। लेकिन मार्जिनलाइजेशन एक्सेसिव इनइक्वालिटी है कि आपने पावरलेस कर दिया किसी को, राइट्स सारे ही लगभग छीन लिए, उसकी डेवलपमेंट ही रुक गई है, वो उसकी फिज़िकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ ख़राब होने लगी है, तो वो सर्वाइवल उनका डिफ़िकल्ट हो रहा है, उनकी डेवलपमेंट की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। तो वो बातें हैं <clears throat> Indian society, है ना। <clears throat> तो उसके एग्जांपल हमारे पास है, हम किसी सेक्शन में गर्ल्स के साथ, है ना, बहुत कुछ हो रहा है, इनक्वालिटी, मार्जिनलाइजेशन उनकी ध्यान नहीं दिया, जहाँ ध्यान दिया जा रहा है वहाँ वो मार्जिनलाइज नहीं है, लेकिन जिस सेक्शन सोसाइटी में सब सेक्शन में है तो वहाँ गर्ल्स मार्जिनलाइज्ड हैं। <clears throat> अगर अधिकार मिल रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है, सब कुछ है, then it's okay. Explain the various dimension of globalisation, explain the role of education in meeting challenges of globalisation. Next है elucidate the recommendation of Kumar Kothari Commission with the respect of school education, describe the recommendation of National Curriculum Framework 2000 with respect to curricular area and <coughs> assessment. तो जहाँ भी ये एन सी एफ फाइव आता है, आपने constructor social construction, construction of knowledge, जो ट्रांसमिशन का विरोध, लेक्चर मेथड का विरोध, या एक्सपीरियंस सेंटर्ड, लर्नर सेंटर्ड, है ना, कम्युनिटी सेंटर्ड, <coughs> इनकी बात करनी है।
तो जो लर्नर होगा वो जो है नॉलेज खुद बनाएगा। और असेसमेंट कैसे होगी? सिंपल है, टीचर असेस नहीं करेगा, और टीचर असेस करेगा वो एनसीएफ में नहीं लिखा, सभी करेंगे, टीचर भी, पीयर भी, सेल्फ भी, है ना। और असेसमेंट कैसे होगी? समेटिव पर जोर होगा या फॉर्मेटिव पर? फॉर्मेटिव पर होगा, देख लेना। और जो असेसमेंट है वो थ्रेटनिंग होगी, चिंता वाली होगी या नहीं? नहीं, चिंता वाली नहीं होगी। फॉर्मेटिव जो है चिंता वाली नहीं होती। अच्छा, डायग्नोस्टिक होगी, बिल्कुल होगी। एरर को डायग्नोज करके रिमीडियल टीचिंग पर फोकस करेगी, हाँ करेगी। तो ये ऐसी <clears throat> बातें हैं। <clears throat> कॉम्प्रिहेंसिव होगी, कंटिन्यूअस होगी, थ्रू वेरियस चैनल होगी, तो ऐसी बातें हैं। ये सारा क्वेश्चन ऐसे ही हो गया आपका। Okay, describe the purpose and provisions available under Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan. तो ये गप्पें जो भी हैं इसमें लिखी हैं आपने, वो मारनी है। Summarise the recommendation of Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan for higher education, कर दो समराइज, कोई बात नहीं, वो गप्पें जो भी हैं उनके समराइज कर दो। Explain various types of functioning and contemporary Indian school, various types and functioning of contemporary Indian school, schools की डिवीज़न करनी है, है ना, ईजी है। Describe the role of teacher and quality for teacher education according to Right to Education Act two thousand zero zero है ना नाइन। ये है क्या है, टीचर, रोल ऑफ टीचर है, क्वालिटी ऑफ टीचर है। तो आइडल बन जाना है। रोल और क्वालिटी ऑफ टीचर की है क्या कि वो लर्नर की नीड के सेंटर पर होगा, लर्नर के डेवलपमेंट को देखेगा, लर्नर के इंटरेस्ट को देखेगा, लर्नर के प्रति एटीट्यूड पॉजिटिव रखेगा और उनमें डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा on the basis of caste, colour, creed, tax, section, किसी भी भेदभाव से वो ऊपर उठेगा और वो इम्पार्शियल होगा। तो ऐसी बातें आएंगी इसमें। Major educational provision in the constitution, aims and objective according to NEP 86 है, अब तो 2020 आ गई है। रिकमेंडेशन और लर्निंग विदाउट बर्डन, गुड, ये क्वेश्चन बड़ा पूछा जाता है। Challenges in implementing Sarva Shiksha Abhiyan, तो ये छोटे क्वेश्चन हो गए, ये हिंदी में हो गया, ये हिंदी में नेक्स्ट पार्ट हो गया, और ये हिंदी में नेक्स्ट पार्ट हो गया, आ, ये भी हो गया। और पंजाबी विच सेम क्वेश्चन पंजाबी विच और पंजाबी विच, और ये हो गया। नेक्स्ट है आईसीटी स्किल डेवलपमेंट, ये 40 मार्क्स का, 3 आवर्स का है, और वैसे ही इसका होगा कि आपने चार यूनिट हैं और फिफ्थ क्वेश्चन कंपलसरी हैं, चार क्वेश्चन उसमें भी होंगे। Describe various advantages and limitations of computer. Explain the importance with the example in the field of elementary level education in Indian school. Uh, discuss role of information communication technology in our life, highlights the, its needs and scope in education sector with suitable example. एक तो पेपर सेटर है ना, ऐसे करके सारा कुछ ऐसे ही पूछ लेते हैं, मतलब एक क्वेश्चन को ढंग से पूछा जा सकता है, आपकी क्रिटिकल थिंकिंग है, लेकिन ये आसान है आपके लिए। Compare the feature of following with suitable example, हाँ ठीक है, good. Input device and output device, ये अच्छा क्वेश्चन पूछा है। Hardware and software, elaborate on offline and online learning mode and highlight their roles in post COVID scenario in education sector. Unit three है, what do you understand by the operating system, compare feature of DOS and Windows operating system, explain the role of major office application with the suitable example, list the major features of, of word processing and uh, spreadsheet. जब आपको कंसेप्ट पता है स्प्रेडशीट क्या है, ये बात समझ लो, वर्ड प्रोसेसिंग क्या है ना, मेन उसके फीचर फिर एक्सप्लेन किए जाते हैं। दूसरा है कि आपको थोड़ा इस पर काम करना चाहिए। तीसरा यूट्यूब पर तो अवेलेबल है ही है। Explain the need of internet in present scenario, write about the various type of networking along with example. मेरे ख्याल में वो जो है लैन वैन शायद लोकल एरिया नेटवर्क है, ऐसे। Elaborate on importance of social sites in the education in field, uh, highlighting the need and advantages of a blog. ये तो पता होंगे क्योंकि यूज़ भी होते हैं। What do you understand by virus, है ना, define a role of networking, write role of networking in which, write about advantages of presentation of software, list popular file format. Good. ये हो गया हिंदी में, ये सेकंड पार्ट हिंदी में, ये थर्ड पार्ट हिंदी में, ये फोर्थ पार्ट हिंदी में, ये फिफ्थ पार्ट पंजाबी विच, ये रहा पंजाबी च, ये रहा पंजाबी च, ये रहा पंजाबी च, मेरे ख्याल च हो गया ये पेपर। सो ये कंपलसरी थे, वीडियो लंबा हो जाता है, पैडागॉजी के अलग से मैं डाल देता हूँ। आ, कोई भी और आपका क्वेश्चन हो आ, पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो। Thank you.